आज के हमारी मूवी एप्रिल्स नो ये 2005 की कोरियन रोमेंटिक मूवी है हमारी इस मूवी का में क्यारेक्टर जिसका नाम है इंसु ये फर्स सीन में हमें एक इवेंड के लिए लाइट्स मैनेज करता हुँ दिखता है रॉक शोस में बीट के हिसाब से जो लाइट्स बतलते ह इसी इंस्टोलेशन का काम इंसु का है ये काम पर था और अजानक से इसे कौल आ गया वे जल्दी से वहाँ से निकल गया इसके बाद डारेक्ली ये वह हॉस्पिडल में आयो हो में दिखता है इमर्जेंसी रूम के बाहर वो वेट कर रहा था और वहाँ हमारी और एक मेन क् सुयंग भी इंसु की तरह ही डिस्टब है कौलने के बाद जिस तरह से इंसु डिस्टब्ड है उसी तरह से सुयंग भी है अब नेकसिन में हमें पता जलता है कि इंसु की वाइफ का एक्सिडन्ट हुआ था सुयंग डिस्टब्ड थी क्योंकि उसके हस्बंड का भी एक्सि इसमें उन्हें प्रोटेक्शन भी दीख सकता है जिस गाड़ी में इनके पार्टनर्स का एक्सिडेंट हुआ था यह भी वो नोटीस करते है जो चीजे इन्हें पूली स्टेशन से मिली है इसमें कैमेरा भी था इस कैमेरा को सुयंग चेक करती है और उसे बहुत बुरा रखत है इन दोनों के लिए मिस्ट्री है कि उनके लाइफ पार्टनर घर से इतने दूर क्या कर रहे थे इन su अपने वाइफ के ऑफिस में कॉल लगाता है वह उसे पता चलता है कि उसकी वाइफ ने वैकेशन के निए चुट्टी ली थी इन पुसकी वाइफ कहें कर गई था यह क उसे फिर से city में यानि Seoul जाना पड़ेगा जहावर accident हुआ है यह इंसू के workplace यानि Seoul से बहुत दूर है वो अपने सब काम छोड़कर यहाँ आया हुआ था तो उसे फिर से घर जाना पड़ेगा इंसू अपनी wife का phone चेक करता है पर वहाँ एक password है वो अलग-अलग pattern ट्राय करकर देखता है तो finally unlock हो जाता है इस phone में उसकी wife और स्यों के husband इन दोनों में जो भी conversation हुई थी यह सब कुछ वो पढ़ सकता है यह पढ़कर वो बहुत disturb होता है स्ट्रेस की वज़े से उसके नाक से भी खुन बहने लग चुका है जब वो काम पर जाता है तो उसका friend उसे advice करता है कि थोड़े दिन अब तु आफ ले लो पिछली बार अचानक से शो छोड़ कर वो चला गया था इसी वज़े से उसके producer उस पर नाराज है वो फिर से अपनी wife के पास जहावर excellent हुआ है वहाँ पहुच आता है जिस hotel में वो रह रहा था उसी hotel में सुयंग भी रह रही है एक दुसरे के आमने सामने आते है इनसु उससे बात करता है कहता है मैंने police को कहा कि मेरी wife एक business trip पर आई थी या तुमारे husband भी business trip पर आई थे सुयंग कहती कि हाँ इनसु बोलता है कि मेरी wife vacation के लिए आई थी तुमने police को जो कहा वो सही कहा इन दोनों को अपने partners के बारे में पता है ये pretend नहीं कर सकते कि इन्हें कुछ भी पता नहीं है रात में जब इनसु अपनी wife को देखने के लिए आता है तो सुयंग भाग खड़ी हुई थी उसके husband का किसके साथ affair चल रहा था यह ओ देखना जाती थी इसके बाद हम देखते हैं कि दोनों medical store पर मिलते हैं जो भी सब इनके साथ हो रहा है तो इन दोनों को sleeping problems आ रहे है आगे चल कर सुयंग इनसु से बात करती है पुछती है कि तुम्हें उन दोनों के बारे में कैसे पता चला इनसु कहता है मेरी wife के phone में सब messages थे सुयंग से बुछता है कि तुम्हें कैसे पता चला कहती है कि जो camera पुलिस ने हमें दिया था वो मेरे husband का नहीं था सुयंग फिर सब messages पढ़ती है और इनसु को camera देती है camera की video clip में वो देख सकता है कि उसकी wife सुयंग के husband के साथ intimate हो रही थी इसके बाद वो अपनी wife को देखने के लिए hospital में आया है उसके wife की और सुयंग के husband की condition बहुत ही critical है तो किसी से भी बात नहीं कर सकते है इनसु अपनी wife से कहता है कि तुम्हें मर जाना चाहिए था नेकसिन में हम देखते है कि उसका friend उसे मिलने के लिए आया हुआ है उसे सहारा देता है और कहता है कि worry मत करो तुम्हारी wife ठीक हो जाएगी जब सब बात इनसु अपने friend से कहता है तो उसे बहुत ही शर्मेंदा महसूस होता है वो friend से कहता है यह सब मेरी ही गलती थे तुम मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे वो अब अपने friend से भी बात नहीं करना चाहता उसे भी जाने के लिए कहता है वो बहुत ही drunk हो चुका था और directly सुयंग के room तक आया उसने उसे कहा मुझे तुम से बात करनी है पर वो कोई भी बात कर सके इसके हालत में नहीं था सुयंग अपने room से बाहर निकल गए और वो वही सो गया अगले दिन इनसुने जो भी किया इस सब के लिए सुयंग से और सुवारी कहता है इसके बाद हम देखते है कि इनकी government official से बात होती है यहां में पता चलता है कि इनके partners का accident इसी और गाड़ी से टकरा कर हुआ था जो दुसरा आदमी था उसकी date हो चुकी है एक government official उनने कहता है गाड़ी कौन चला रहा था यह अब तक पता नहीं चला है settlement कैसी होगी यह भी unclear है यह इन दोनों से कहता है यह उस आदमी की funeral पर तुम दोनों को जाना चाहिए यह उस आदमी की गाव में पहुँचते है वहाँ पर उसकी mother इनका welcome करती है उनसे पूछती है क्या तुम मेरे बेटे के friends हो यह सच-सच उसे बता देते है सुनकर रोने लगती है गहती है यहाँ आने की तुमें कोई भी जरूरत नहीं थी निकल जाओ यहाँ से जब उस आदमी के brothers को पता जलता है तो इनने मार मार को निकाल देते है यह सब situation देखकर इनको बहुत बुरा लगा गर आते वक्त इनसु बहुत रो रही थी next day इनसु जब अपनी wife का clean up कर रहा था तो अचानक से वो interest खो देता है इनसु अपनी wife से कहता है कि तुम्हें मर जाना चाहिए था उसे बुछता है कि तुमने ये किया क्यो आज रात भी उसे नीन नहीं आती बाहर स्नो पड़ा था तो स्नो पाल बना कर वो fake रहा था यह सब सुयंग अपनी room से देखती है वो भी फिर उसे बात करने के लिए नीचे आती है तो स्नो पाल फेक रहा था तो उसे बुछती है कि क्या तुम athlete थे इनसु अपनी profession के बारे में उसे गहता है वो गहती है यह तो बड़ा interesting काम है इनसु को इतना अच्छा नहीं लगता वो सुयंग से बुछता है कि तुम क्या करते हो गहती है कि मैं house wife हू इनसु कहता है कि वो भी बहुत ही hard work है सुयंग को उसके husband ने इस तरह से कभी भी acknowledge नहीं किया था तो इस सुनकर उसे अच्छा लगता है यह दोनों फिर dinner करने के लिए एक hotel में आते है सुयंग इनसु से बुछती है तुम और तुमारी wife तुम दोनों कैसे मिले थे इनसु कहता है कि मेरी wife photographer थी तो college का photo लेने के लिए वहाँ आई हुई थी वो जब अपनी wife के college का नाम बताता है तो सुयंग भी कहती है मेरा husband भी उसी college में था शायद तब से वो एक दुसरे को जानते थे इनसु पुछता है कि तुम और तुमारे husband कैसे मिले थे वो गयती कि मेरा arrange marriage था तुमारी wife का career था इसलिए शायद मेरे husband को पसन आई होगी वो इनसु से पुछती है जब तुमारी wife को होश आएगा तुम क्या करोगे इनसु मजाग में कहता है कि मैं उससे revenge लूँगा ये दोनों इस पर बहुत अस्ते है सुयंग भी मजाग मजाग में कहती है कि हम दोनों में अगर relationship होगे तो दोनों बोखला जाएंगे इसके बाद इनका dinner खतम होता है अगली दिन lunch भी ये एक साथ करते है इनसु फिर से अपने काम continue करने के लिए सुयंग के साथ सियोल पोचता है एक रात ये बाहर walk के लिए आते है इन्हे walk तो करना था पर सुयंग को बहुत धंड लग रही थी सुयंग गहती है क्योंना हम भागते भागते कार तक जाया ये दोनों फिर ऐसा ही करते है अब नेकसिन में हम देखते है कि फिर से hospital में पोच चुके है एक छोटा सा plant भाय करकर सुयंग इनसु को देती है ये थी है कि इसका अच्छा सा खैल रखना इनसु भी खहता है तुमारा फेज़रेट सीजन कौन सा है इनसु कहता है मुझे स्प्रिंग बसन है सुयंग को विंडर अच्छा लगता है इनसु कहता है कि मुझे स्νοॉ भी अच्छा लगता है वो विश करता है स्प्रिंग में स्नॉ गिरना चाहिए इसके बाद एक दूसरे के साथ ये सेल्फी लेते हैं इंसो ने अभियापी जो कहा इस स्प्रिंग में स्नो गिरना चाहिए इन दोनों के फेवरेट सीजन अलग-अलग है पर ये चाहते हैं कि ये दोनों एक हो जाए इसके लिए ये पॉसिबल नहीं है पर इस बात के बाद इन दोनों ने सेल्फ लिया जो मुमेंड इनके पास है ये कैप्चर करकर रखना चाहते हैं एक दिन एक दूसरे के साथ ये थे तो इनसो के फादर-इन-लो वहाँ आ गए सुयंग को उसने चिपा दिया और उनके साथ वो आगे चला गया ये दोनों एक दूसरे के साथ बहुत सारा टाइम स्पेंड करने लग गए थे अजानक से हॉस्पिटल में एक दिन इनसो को क्वाल आया उसकी वाइफ अब होश में आ चुकी है वो उसे देखने के लिए गया पर नर्स ने कहा कि अब ये होश में आ चुकी है पर ज़्यादा कुछ बोल नहीं सकते है इनसो फिर अपनी वाइफ का बहुत खयाल रखता है ये सब सुयंग नोटिस कर रही थे जो भी हए पर फिर भी अपने हस्बन को मिस कर रही थे डाक्टर से बुछती है मेरे हस्बन की कंडिशन में या कोई चेंजिस आये डीक्टर कहीते है कोई भी चेंजिस नहीं आये अगर तुम साहती हो तो सीवÓल में उन्हें एड्मिट कर सकते हो जिनके साथ तुम्हारे husband का accident हुआ था वो अब sea hole shift हो रही है यानि कि इनसु अपनी wife को लेकर sea hole जा रहा है ये सुनकर वो hurt होती है जब वो फिर से इनसु से hospital में मिलती है तो कहती है ये तुम अब खुश होंगे तुम और तुम्हारी wife sea hole जाने वाले है गुसे में वहाँ से वो चली जाती है इनसु फिर से सुयंग से मिलने के लिए आया उसके साथ वो डिनर पर जाना जाता था और सुयंग ने उसे मना कर दिया इनसु ने कहा कि मैं तुम्हारी लिए wait करूँगा इसके बाद हम देखते हैं दोनों फिर से intimate हो जाते है इनसु फिर वंडर करता है अगर हम हमारी life में बहुत पहले और बहुत बाद मिले होते है तो हमारी life कैसी होती है उसे लगता है कि ऐसा अगर होता तो इन दोनों की situation अब बहुत अलग होती है इसके बाद डॉक्टर ने सुयंग को call किया और बताया तुमारे husband की date हो चुकी है सुयंग के husband की तबियत अचाना इसे बिगट गई थी जब funeral होता है तो इनसु भी अपने condolence देने के लिए आता है अब थोड़े दिन गुजर चुके है और इनसु की wife अब बात कर सकती है वो इनसु को thank you कहती है कहती है सब चीजों के लिए thank you इसका मतलब है उसने इसके साथ इतना बुरा किया फिर भी इनसु ने उसे help की इसके लिए thankful है एक बार इनसु फिर से सुयंग से मिलने के लिए आया पर सुयंग वहाँ से चली जा चुकी थी इसके parallel में इनसु के घर के बाहर हम सुयंग को देखते है उसे देख देखकर वो बहुत रो रही थी इनसु भी बहुत रोया नेक सिन में हम देखते है कि इनसु अपनी wife के साथ था इसके wife उसे पुछती है जो भी हुआ इसके बारे में क्या तुमें questions वगिरा कुछ भी नहीं पूछने इनसु कहता है पहले पूछने थे अब मुझे कोई भी फरक नहीं पड़ता वो अपनी wife को बता देता है कि सुयंग का husband मर चुका है wife रोनने लगती है तो इनसु डोर बन करकर वहाँ से जा रहा है इस scene में इनसु ने कहा कि अब उसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता अपनी wife को उसने हमेशा के लिए छोड़ दिया है नेक scene में हम उसका सामान भी देख सकते है यानि कि न्यू होम में अब moving कर चुका है इसके बाद हम देख सकते है कि इनसु अपने काम में इंगेच होता है यह जो season चल रहा है यह spring का है जो उसका favorite है अचानक से वहाँ बर्फ किरने लगता है जो सुयों का favorite season है मूवे में हमने देखा है कि इनसु को लग रहा था इसायद spring और winter एक साथ आजाए और ऐसा ही हुआ है यानि कि एक दूसरे से अब वो मिल चुके है इसको justify हमारा next scene करता है हमें snow में गाड़ी चलती हुए दिखती है और इन दोनों के आवाज background में आते है अब एक दूसरे के साथ यह है इसी तरीखे से somewhat black and white अबने मर्द भूली है हम फिर से मिलेंगे और इक ने मुवी के साथ तब तक रहे थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया